Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी का बिहार शिक्षक बहाली बीपीएससी सेकेंड फेज का जो आवेदन है 3 नवंबर से 14 नवंबर तक दिया हुआ था, बट उसमें कुछ कारणों से डिले हुआ है। एंड यहाँ पे आपको आज मैं बताने वाली हूँ, बहुत बड़ी सूचना है आपके लिए कि आपकी जो परीक्षा पैटर्न है उसमें क्या बदलाव हुआ है, अधिसूचना कब तक जारी हो जाएगा एंड क्यों डिले किया गया है, कितना समय लगेगा, एग्जाम डेट क्या होगी, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए वीडियो पूरा देखिए। एंड दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ कि ये शिक्षक नियुक्ति की अधिसूचना आज संभव, अभी अभी खबर मिली है, इसलिए मैं सोची आप सबको ये जानकारी दे दूं, क्योंकि जो मैं फिजिकल एजुकेशन की जो प्रैक्टिस करा रही हूँ उसका वीडियो मैं आज अपलोड नहीं कर सकी हूँ। मेरा जो है तबीयत थोड़ा ख़राब हो गया है, इस कारण से मैं आज नहीं अपलोड कर सकी। शाम को वीडियो आपका अपलोड होगा और डेली बेसिस पे उसी तरह रूटीन के अनुसार होगा। तो दोस्तों, जैसे कि शिक्षक नियुक्ति की अधिसूचना आज संभव, क्या है सूचना कि बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी ने द्वितीय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन 3 नवंबर से स्वीकार करने की जानकारी विज्ञप्ति जारी कर दी गई थी। आयोग का कहना है कि अधिसूचना तैयार है, विभाग से हरी झंडी शनिवार को मिलने की संभावना है। द्वितीय चरण के लिए मध्य एंड माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के 69,692 पद चिन्हित किए गए हैं। वहीं पहले चरण में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के रिक्त 50,000 से अधिक सीटें भी इसमें शामिल की जाएंगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने द्वितीय चरण के लिए 1,20,000 सीटों पर नियुक्ति की घोषणा की थी। इसके आधार पर पहले चरण में प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त सीटों को भी दूसरे चरण में शामिल करने की संभावना बढ़ गई है। द्वितीय चरण में किसी भी योग्यता व अर्हता के लिए appearing अभ्यर्थी को मौका नहीं दिया जाएगा। यानी कि जो आपका 69-70 हजार पद है सेकेंड फेज में भर्ती में, वही में जो पहले फेज के 50,000 पद अभी बाकी हैं उसको इसमें ऐड की जाने की बात हो रही है। और जो है जो सीटेट वाले appearing हैं उनको मौका नहीं दिया जाएगा। एंड जो है आपका जो नोटिफिकेशन है वो आजकल के अंदर या बहुत जल्द ही आपका जारी हो जाएगा और आपके एग्जाम डेट में डिले नहीं होगा। आप ये मत सोचिएगा कि डिले होगा, सब कुछ तय समय पर होने वाला है एंड बहुत जल्द होगा। एंड दोस्तों, अब बात करेंगे हम आपके परीक्षा पैटर्न की। जैसे कि पहले दो पेपर होता था, एक में 75 क्वेश्चन हिंदी और 25 क्वेश्चन इंग्लिश का होता था, जिसमें 30% आपको पासिंग मार्क लाना अनिवार्य था। बट अब क्या होगा, इसमें बदलाव आ गया है। अब आपका जो एग्जाम होगा 150 क्वेश्चन का होगा। कितने का होगा? 150 क्वेश्चन होगा, जिसमें से आपका 80 क्वेश्चन जो है सब्जेक्ट का होगा एंड 40 क्वेश्चन जो है आपका रीजनिंग, जीके, मैथ एंड भूगोल, नागरिक शास्त्र एंड सामान्य विज्ञान एंड करंट अफेयर्स सभी मिक्स होगा। यानी कि कुल हो गया 120 क्वेश्चन। 120 क्वेश्चन पर आपका मेरिट बनेगा, बट 30 क्वेश्चन इसमें और जोड़ा जाएगा, ठीक है। 30 क्वेश्चन आपका रहेगा हिंदी इंग्लिश से। अभी जब भी अधिसूचना जारी होगा उसमें सब डिटेल में दिया रहेगा। तो 30 क्वेश्चन जो आपका रहेगा 120 के अलावा, उसमें आपको पास होना अनिवार्य रहेगा, नहीं तो आपका 120 वाला कॉपी भी नहीं जचेगा। तो आप ये ध्यान रखिए, अब दो एग्जाम नहीं होगा, एक ही होगा। 150 क्वेश्चंस होंगे और उसी में आपका 30 क्वेश्चंस पासिंग मार्क रहेगा। 120 क्वेश्चंस आपको मेरिट में आना होगा, ज्यादा से ज्यादा अंक लाना होगा। तो यही सूचना आपके लिए थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही एंड मेरे प्रैक्टिस सेट का इंतजार करिए, जल्द ही आ जाएगा और डेली बेसिस पर वीडियो अपलोड होगा। तो दोस्तों चल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।